Hey welcome back friend, मैं आपको स्वागत करता हूँ Google ads training in Hindi class में, जहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप सीखने को मिलेंगे Google ad tutorial in Hindi, right friend. और आज का जो मेन टॉपिक है कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने लिखा हूँ अप्रूवल वर्क्स, राइट। और यहाँ पर मैं डिस्कस करूँगा कि आपका जो एड्स है वो अगर Google Ads के अंदर आप एक कोई भी एक ऐड आप क्रिएट करते हो तो वो ऐड कैसे अप्रूवल होता है और गूगल का जो प्रोसेस है वो कैसे तरीके से काम करते हैं, राइट फ्रेंड। अगर आप एक प्रोफेशनल ppc एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो जरूर आपको ये वीडियो देखना होगा। अगर ऑलरेडी आप गूगल के ऊपर, Google Ads के ऊपर आप काम कर रहे हो तो पहले आपको ध्यान देना चाहिए कि अगर कोई भी एक एड कैंपेन आप क्रिएट करते हो तो वो एड कैंपेन क्रिएट करने के बाद गूगल का जो रिव्यू होता है, जो प्रोसेस है एनालाइज करने के लिए आपके ऐड के लिए, तो पहले स्टेप कौन सा वाला ऐसे जो सिस्टम है वो पहले कौन सा वाला आपका ऐड के अंदर कौन सा वाला टेक्स्ट रिव्यू करते हैं, राइट। तो ये सारे चीज आपको देखना होगा। और मैं यहाँ पर गूगल का जो एड प्रोसेसिंग है, जो सिस्टम है, कैसे ऐड आपको अप्रूव हो जाते हैं, कैसे एड्स आपको डिसअप्रूव होते हैं, तो मैं यहाँ पर आपको मैं सिखाऊंगा। तो फ्रेंड चलिए मैं यहाँ पर एक सिंपल सा टेक्स्ट लिखा हूँ जिसका नाम ही है digital marketing company USA, right. और आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं, कुछ एड्स देख रहे हैं, राइट। और आप जानते हो कि यहाँ पर आपको बेसिकली ऑर्गेनिक सर्च मिल रहा है, राइट। इसके बाद आप जानते हो कि गूगल माई बिजनेस जो लिस्टिंग है ये सारे के सारे लिस्टिंग यहाँ पर मिल रहे हैं। फिर से आप देखिए यहाँ पर आपको ऐड मिल रहा है, राइट। तो फ्रेंड जब तक यहाँ तक बात है तो आपको ये समझना होगा कि गूगल एड की तरफ से जब आप पहली बार कुछ देख रहे हो तो क्या है, ये है हेडिंग, मतलब हेडलाइन आपका ऐड का, राइट। इसके बाद आ जाता है आपका वेबसाइट और इसके बाद आ जाता है आपका मेटा डिस्क्रिप्शन, राइट। और इसके बाद जाता है कीवर्ड, राइट। तो फ्रेंड यहाँ पर हम थोड़ा सा जानेंगे कि अगर आप ऐड रन करते हो तो गूगल सबसे प्रायोरिटी कौन सा वाला देता है, राइट। ये है हेडलाइन। तो अगर आप एड कैंपेन क्रिएट करते हो तो हेडलाइन पहले आपको रिसर्च करता है, राइट। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको देखना होगा, यहाँ पर मैंने क्या लिखा हूँ कि अगर आप कोई भी एक एड क्रिएट कम और कैंपेन क्रिएट करते हो या एक्सटेंशन आप क्रिएट करते हो तो पहले क्या होता है आपको वो ऑटोमेटिकली एक रिव्यू चला, रिव्यू के अंदर वो चला जाता है। और आपका जो सारे कंटेंट है ऐड के अंदर, जैसे आपने ऐड लिखा, आपने हेडलाइन लिखा, आपने जो मेटा डिस्क्रिप्शन ये सारे चीज लिखा, ये सारे के सारे जो कंटेंट है वो रिव्यू के अंदर चला जाता है। इंक्लूड इसके साथ साथ आपको क्या रहेगा, हेडलाइन रहेंगे, डिस्क्रिप्शन रहेंगे, आपको जो कीवर्ड्स है वो भी आपको एनालाइज होगा और डेस्टिनेशन होगा। आपको ऐड चलाने के क्या महीने, अगर उसके अंदर कुछ फोटोज है या वीडियोस है तो वो भी आपको चेक होगा, एनालाइज होगा, राइट। इसके बाद क्या होगा, ड्यूरिंग दिस प्रोसेस अगर ये सारी चीजें अगर आप पास कर जाते हो तो आपको एड अप्रूव हो जाता है, राइट फ्रेंड। यहाँ पर हम लोग क्या सीख रहे हैं, गूगल एड्स पॉलिसी के बारे में सीख रहे हैं। और आपको शायद पता चल गया कि एक एड कैंपेन चलाने के बाद, तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा मेंशन कर सकता हूँ, ये नंबर वन है। अगर गूगल का जो ऑटोमेशन सिस्टम के प्रोग्राम है एड कैंपेन प्रोग्राम चेक करने के लिए, वो ऑटोमेटिक होता है, कोई ह्यूमन चेक नहीं करता है। और अगर ह्यूमन चेक भी करते हैं तो अगर दो तीन बार बस क्रिटिकल अगर ऑप्शन हो तो वो आपको चेक करता है, राइट, कभी कभी, ठीक है। तो ज़्यादातर आप सोच लीजिए कि 99% जो है ये सारे के सारे आपको ऑटोमेशन की तरफ से होता है, राइट। तो ये देखिए डिस्क्रिप्शन है जो मैंने यहाँ पर मैंने दे चुका हूँ, ये वाला डिस्क्रिप्शन। तो ये अगर आप लिख रहे हो तो ये भी आपको देखना होगा। तो ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स नंबर टू है। इसके बाद आते हैं कीवर्ड फ्रेंड। कीवर्ड का मतलब क्या होता है आप जानते हो कि कीवर्ड अगर मैं लिखूंगा यहाँ पर थ्री बाई कीवर्ड, तो एक कीवर्ड जैसे फॉर एग्जांपल मैंने क्या लिखा हूँ गूगल के अंदर, मैंने लिखा हूँ digital marketing company in USA, right. तो ये हो गया आपका कीवर्ड। तो गूगल इसके फर्स्ट हेडलाइन जो है ये ये वाला 50% flat off offer discount book today. इसके बाद आता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स, इसके बाद आता है कीवर्ड, राइट। इसके बाद आता है फोर जो ऑप्शन है वो मैंने यहाँ पर लिखा हूँ। तो आपको इसके बाद क्या आ जाता है डेस्टिनेशन। आपको एक्चुअली एड कैंपेन की चलाने की क्या मतलब है ये सारे चीज़ वो डिसाइड करते हैं। अगर इसके अंदर कुछ फोटोज भी है, जैसे फॉर एग्जांपल आपने टेक्स्ट ऐड चला दिया, तो ये टेक्स्ट ऐड चलाने के बाद आपको टेक्स्ट ऐड ही आपको एनालाइज होगा। तो आई होप फ्रेंड मैंने आपको सारे डिटेल्स आपको बता पता चल गया कि गूगल अगर कोई भी एक ऐड एनालाइज करते हैं तो उसके अंदर सबसे पहले कौन सा वाला जो है जो सबसे आगे एनालाइज करते हैं। फ्रेंड आप यहाँ पर प्रोफेशनली गूगल एडवर्ड्स ट्यूटोरियल सीख रहे हो और ये ppc क्लास है आपको बिल्कुल फ्री में मिलेंगे। और ऐसा ही वीडियो अगर आपको रोज ये पार्ट डे चाहिए तो प्लीज मेरा जो चैनल है सब्सक्राइब करिए, आपको per day step by step आपको वीडियो मिलता रहेगा। तो आई होप फ्रेंड अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज जरूर लाइक एंड सब्सक्राइबर जरूर कर देना। और इसके साथ साथ मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा प्लेलिस्ट भी चेक करिए, इसके अंदर आपको digital marketing, SEO, SMO, PPC, Google ads, Instagram marketing, social media marketing, बहुत सारे ऐसे वीडियो और भी आपको मिलता रहेगा। तो please thank you so much friend, आपने इतना टाइम देकर मेरा चैनल के अंदर दे दिया, इसलिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।